डियर स्टूडेंट्स, आज हम व्यक्तिगत भिन्नता के अंदर मंदबुद्धि बालक स्टडी कर रहे हैं। मंदबुद्धि बालक क्या होते हैं, मंदबुद्धि बालकों की क्या विशेषताएं होती है, और परनोज ने अपनी book the biology of mental defect में किन किन मंदबुद्धि बालकों के बारे में बताया, वो सारे मैं बताने जा रहा हूँ। क्लियर? तो मंदबुद्धि बालक की स्टडी करते हैं। मंदबुद्धि बालक, ऐसे कौन कौन से पॉइंट्स हैं जो मंदबुद्धि बालक के बारे में आपको पता होगा तो आपका एग्जाम में काम हो जाएगा। सबसे पहला पॉइंट आपको पता होना चाहिए मंदबुद्धि बालकों के लिए, ये मानसिक रूप से विकलांग, ठीक है, होते हैं। ध्यान रखना, पिछड़े बालकों को हम शैक्षिक मंदता कहते हैं, इनको मानसिक रूप से विकलांग बालक कहते हैं। मंदबुद्धि बालक क्रो एंड क्रो के अनुसार मंदबुद्धि बालकों का आईक्यू 70 से कम होता है। तीसरा, सभी मंदबुद्धि बालक पिछड़े बालक भी होते हैं। जो मंदबुद्धि बालक होते हैं उनमें आत्मविश्वास की कमी होती है। इन बालकों में आत्मविश्वास की कमी, कमी कोमा कमी होती है। ये नई परिस्थिति में समायोजन नहीं कर पाते हैं। उसके बाद नंबर सिक्स वेरी इंपॉर्टेंट, मैंने कहा एल एस परनोज, ठीक है, ने biology of mental defect book में फोर टाइप्स मंदबुद्धि बालकों के बताए हैं। सबसे पहला नंबर वन क्रिटिनिज्म। क्रिटिनिज्म का मतलब होता है थायराइड ग्रंथि के थायरोक्सिन हार्मोन, हार्मोन थायराइड ग्रंथि के थायरोक्सिन हार्मोन की बच्चों में कमी से होने वाला बौनापन, जिसमें बच्चा मेंटली रिटार्डेड भी होता है। दूसरा है मंगोलिज्म, मंगोल जाति के समान लक्षण वाले ऐसे बालक जो मानसिक रूप से, मानसिक रूप से दुर्बल होते हैं, जिनमें लक्षण सारे मंगोल जाति जैसे होते हैं, नाक चपटा होता है, लार टपकती है, ओके, मुंह पे तिरछापन होता है, उन सबको। इसी तरह से माइक्रोसिफेली, माइक्रोसिफेली का मतलब होता है वह मानसिक दुर्बलता जिसमें सिर का आकार जो सरकमफेरेंस होती है वो सामान्य से छोटा रहता है। इसी तरह से हाइड्रोसिफेली, हाइड्रोसिफेली वह मानसिक दुर्बलता जिसमें सिर का आकार जो सरकमफेरेंस होती है सामान्य से बड़ा होता है। यानी ये सारों के सारे क्रिटिनिज्म, मंगोलिज्म, माइक्रोसिफेली, हाइड्रोसिफेली दोस्तों सारे के सारे पर्नोड ने अपनी बुक बायोलॉजी और मेंटल डिफेक्ट में इनका वर्णन किया है और ये सब के सब मंद बुद्धि बालक के अंदर ही आते हैं। उसके बाद वेरी इंपॉर्टेंट मंद बुद्धि बालक को, को पढ़ाने वाले शिक्षक, शिक्षक में धैर्य और सहनशीलता धैर्य सहनशीलता, ठीक है, का गुण का गुण होना परम आवश्यक होता है, क्योंकि ऐसे बच्चे बार बार क्या करते हैं, त्रुटि, फिर भी उनको पेशेंस रखना पड़ता है कि हाँ बच्चे सीखेंगे, बोलो एक बार नहीं बार बार बताना पड़ता है। उसके बाद मंद बुद्धि बालकों को हस्तकला का परीक्षण परीक्षण देना चाहिए, जिससे वह अपनी जीवन अर्जन, जीवन यापन जीवन यापन कर सके। कुछ भी उनको हाथ से बनने वाली चीज के बारे में सिखाना चाहिए। तो ये क्वेश्चन अक्सर आता है, हस्तकला का परीक्षण किसको देना चाहिए? मंदबुद्धि बालकों को, क्योंकि दोस्तों मंदबुद्धि बालक समाज के लिए खतरा भी हो सकते हैं, क्योंकि इनको ज़्यादा दिमाग चलता नहीं है। अगर उनको गलत कार्य सिखा देंगे तो वो जाके गलत करेंगे, उसके बाद उनका क्या फ्यूचर होगा वो इतना नहीं सोच पाते हैं। इसलिए मनोविज्ञान कहता है कि मंदबुद्धि बालकों को अगर हस्तकला के कोई भी कार्य सिखा दिया, चाहे वो डब्बों को पैक करना है, चाहे कोई भी पैकिंग करनी है, तो वो वो कार्य बैठे हुए करते रहते हैं, जिससे उनका जीवन यापन भी होता है। तो जब भी एग्जाम में आता है हस्तकला का परीक्षण किसको दिया जाना चाहिए, तो मंदबुद्धि बालकों को दिया जाना चाहिए। I hope आपको मेरी बात समझ में आई होगी। मैंने आपको मंदबुद्धि बालक के अंदर बहुत अच्छे से आपको बताने की कोशिश की है कि क्या क्या आपको मंदबुद्धि बालकों के बारे में याद होना चाहिए और पिछड़े बालक और मंदबुद्धि बालक में क्या अंतर होता है। पिछड़े बालक शैक्षणिक मंदता होती है, ये मानसिक रूप से विकलांग बालक होते हैं, उनके आईक्यू भी एवरेज से कम होता है, लेकिन 80 से 89 के बीच होता है, इनका 70 से भी कम होता है। पिछड़े बालक केवल शिक्षा में हम उम्र वाले से पीछे रहते हैं, जबकि ये सभी कार्य में पीछे रहते हैं। I hope आपको मेरी बात समझ में आई होगी। जो माइक्रोसिफेली, हाइड्रोसिफेली, क्रिटिनिज्म, मंगोलिज्म, ये सब के सब का संबंध मंदबुद्धि बालकों से है, पिछड़े बालकों से नहीं है। ओके, तो ये कैसा लगा लेक्चर जरूर कमेंट्स करके बताएँ और इसी तरह से पढ़ते रहें और मस्त रहें। Best of luck.